नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं राकेश तारा, आप देख रहे हैं जेके न्यूज ब्रेक। जेके न्यूज ब्रेक आज एक रिपोर्ट जो आपको बताने जा रहा है, मन में दुख भी होता है और बताते हैं कि किस तरह से उधमपुर की काउंसलर प्रीति खजूरिया ने जल विभाग पर, जल शक्ति मिशन पर किस तरह से साधा निशाना। आइए दिखाते हैं ये रिपोर्ट। और इस रिपोर्ट में उन्होंने कहा कि जल शक्ति विभाग लोगों को क्यों बना रहा है बेवकूफ। जी हां, उन्होंने कहा कि करोड़ों के सामान जो है स्टोर में पड़ा हुआ और जब भी हम फोन करते हैं एक्सियन जेई हजरात और जल शक्ति विभाग के जितने भी कर्मचारी हैं तो वो कहते हैं कि हमारे पास सामान नहीं। लेकिन आज हमने एक ठान लिया था कि आज स्टोर का दौरा करेंगे और देखेंगे कि सामान है या नहीं। ये तस्वीरें देखिए किस तरह से पाइपों जो है उनका ढेर लगा हुआ, सामान का ढेर लगा हुआ, लेकिन क्यों नहीं लोगों तक पहुंचती ये पाइप्स और सामान। इन्होंने कहा कि जिस तरह से बड़े बड़े दावे किए जाते हैं कि नल से जल हर घर में, क्या पाइप्स नहीं होंगी तो नल का फोटो लगाकर क्या उससे जल टपकेगा? उन्होंने कहा कि अगर ऐसी बात है तो आने वाले दिनों में हम भी लोगों से कहेंगे कि आप भी जो बिल होता है पैसों के फोटो खींचकर आप भी विभाग को दे दीजिए, ताकि उन्हें भी पता चले कि किस तरह से नल से जल हर घर में किस तरह से पहुंचाना है। रेवेन्यू तो लोग दे रहे हैं, समय पर किराया तो दे रहे हैं, अगर किराया नहीं देते तो उनका जो है कनेक्शन काट दिया जाता है, लेकिन मेंटेनेंस क्यों नहीं? पाइप्स जो है वही पुरानी लगी हुई और बार बार जो है उनको दोबारा रिपेयर करते रहते हैं। उनमें जो है फिर उन्होंने अपनी भाषा में कहा कि मैं कहूंगी कि दोबारा टांके पे टांका लगाते रहते हैं उनमें। ये नहीं कहते कि अगर जिस तरह से रेवेन्यू हम देते हैं तो लोगों को पाइपें भी जो है प्रॉपर तरीके से उनकी मेंटेनेंस करें ताकि लोग साफ पानी पी पी सकें। उन्होंने कहा कि आज बड़ा दुख हुआ, उधमपुर काउंसलर प्रीति खजूरिया ने साधा निशाना, क्या ये पाइप्स जो स्टोर में रखी है ये सिर्फ बड़ी बड़ी रैली और बड़े बड़े जो कि नेता लोग आते हैं तो वहां मंडल सजाने के लिए रखी है, क्यों लोगों के घर तक नहीं, नहीं पहुंचती ये पाइप? और लोग लगातार पानी से परेशान और जो भी पानी मिलता है वो कई नालियों से, गंदगियों से गुजर कर उनके घर तक पहुंचता है। और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि इस समय की बात की जाए तो लोग जो है, हम लोगों के चुने हुए हैं और लोग हम पे फ़ोन पे फ़ोन करते हैं कि इन्हें दुरुस्त करवाइए, लेकिन जब भी विभाग से बात की जाती है तो विभाग यही कहता है कि स्टोर में सामान नहीं। लेकिन आज प्रीति खजूरिया ने वहां जाकर साफ आईना दिखाया मीडिया द्वारा कि किस तरह से सामान का ढेर, लेकिन क्यों नहीं लोगों के घर तक पाइप बिछाने में नाकामयाब पीएचई विभाग, वही पुरानी सड़ी पाइपें और लोग पी रहे हैं गंदा पानी। आइए सुनाते हैं प्रीति खजूरिया की ये रिपोर्ट, किस तरह से मन दुखी हुआ और उन्होंने जोरदार निशाना साधा पीएचई विभाग के खिलाफ। जल शक्ति मिशन खाली नाम चेंज, खाली नाम चेंज करने से ही जो है जल शक्ति मिशन नहीं बन जाता। जल में शक्ति दिखानी पड़ती है, लोगों के घर तक पहुंचाना पड़ता है ताकि लोगों को साफ पानी मिले। ये थी जेके न्यूज़ ब्रेक की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट। आइए बताते हैं किस तरह से दुख जाहिर किया प्रीति खजूरिया ने, जो कि काउंसलर हैं उधमपुर म्युनिसिपल की। ये दिखाते हैं रिपोर्ट।
बिल्कुल, आज हमें मजबूरन होके, एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को मजबूरन होके पीएचई के स्टोर में आना पड़ा। पिछले कुछ गत दिनों में मैंने, हमारी एक गली बनी थी और गली में पानी लीकेज हुआ और वो गली डैमेज हो गई, दो बार बनाई। हम डिपार्टमेंट को बोलते रहे कि आप ये पूरी सड़ गई है पाइप और आप नई डाल दीजिए ताकि गली को भी डैमेज ना हो और लोगों को भी कोई तकलीफ़ नहीं हो। सरकार, डिपार्टमेंट ने क्या किया, पाइप जो थी उसको, मैं तो ये मेरी भाषा में तो मैं कहूँगी टांके लगाए और चलते बने। उसके बाद गली डैमेज हो गई। आज फिर हमने गली को रिस्टोर करवा करवाना था, फिर देखा फिर लीकेज है, तो एक्सईएन से बात हुई, हमने उनको बोला डिपार्टमेंट के जो भी आला अधिकारी हैं, एक एक के हम नीचे से शुरू होते हैं और ऊपर तक फ़ोन करते हैं। उसके बाद उनका ये जवाब था कि हमारे पास पाइप्स नहीं है। फिर मजबूरन होके हमें यहाँ डिपार्टमेंट, यहाँ आके हमने देखा कि यहाँ लाखों का सामान पड़ा है। ये जो सामान है ये किसका है? मैंने आपके माध्यम से मैं पूछना चाहती हूँ सरकार से, ये सामान किसका है? अगर लोग टैक्स दे रहे हैं, उसी टैक्स से ये सामान आता है, फिर ये लोगों के लिए आता है। ये लोगों के नहीं, इसका मतलब ये लोगों के लिए नहीं है। अगर डिपार्टमेंट मना करता तो लोगों के लिए नहीं, तो इसका इसका क्या मतलब समझे कि जो लीडर लोग आते हैं, जब उनके फंक्शंस या रैलीज होती हैं तो बैरिकेटिंग के लिए ये सामान रखा गया है। तो ये जनता के साथ धोखा है। हम जाओ, जनता अपना साल का किराया भी दे रही है और डिपार्टमेंट अगर एक दिन भी वो किराया नहीं दे तो पानी के कनेक्शन काट देती है। तो उसके बाद भी अगर वो रेवेन्यू दे रही है, सब कुछ दे रही है, उसके बाद उनके पैसों का मिसयूज़ यहाँ हो रहा है जो आज देखने को मिला। तो अफसोस आता है कि आज की डेट में अगर एमएलए नहीं है, कोई नहीं है, जो हम रिप्रेजेंटेटिव हैं, जो आज काउंसलर्स हैं या पंच सरपंच हैं, उनके साथ भी डिपार्टमेंट चीटिंग कर रहा है, डिपार्टमेंट नहीं कर रहा है। एक्चुअली मुझे ये लगता है कि इनको सरकार की तरफ से हिदायत है कि आप लोगों को मूर्ख बनाइए, लोग मूर्ख बनते चले जाते हैं, लोगों को कुछ नहीं पता, ये लोग अनपढ़ हैं, इनके साथ ऐसा ही व्यवहार कीजिए, आप इनको मना कर दीजिए कि पाइप्स नहीं हैं तो लोग मान जाएंगे। पर ऐसा नहीं है, ये सरकार को समझना होगा कि लोग आजकल अगर आप उनको रोक के रखोगे तो लोग दो कदम आगे बढ़ के देखेंगे। तो मैंने भी आज हिम्मत करके यहाँ देखी तो यहाँ पाइप्स ही पाइप्स है। और दूसरा ये भी है कि आज आज की डेट में अगर सरकार के खिलाफ कोई बोलता है तो डिपार्टमेंट के खिलाफ कोई बोलता है तो एफआईआर होती है, उसके अगेंस्ट एफआईआर कर दी जाती है। तो क्या जनता ना बोले, अपने हक के लिए ना बोले, तो फिर कैसी डेमोक्रेसी है ये? डेमोक्रेसी तो नहीं है हमें दिख रही है यहाँ पर। आप देखिए यहाँ चारों तरफ करोड़ों रुपए का सामान पड़ा है, कहीं इनके ये लाइट्स पाइप्स पड़ी हैं, बड़ी हर हर साइज़ की पाइप्स पड़ी हैं, इनकी मोटरें पड़ी हैं, ओपन में पड़ी हैं, कोई ध्यान ही नहीं है किसी को। तो ये कौन पूछेगा? हम नहीं पूछेंगे तो कौन पूछेगा? तो डिपार्टमेंट इसका मतलब लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है और साथ ही साथ सरकार को बेवकूफ़ बना रहा है, या हम ये समझे सरकार समझे सरकार पूरे जे एंड के की जनता को बेवकूफ़ बना रही है, जहाँ जल मिशन भी चला रही है, सब कुछ चला रही है, तो जल मिशन कैसे पहुंचेगा? पाइपें नहीं है तो पानी के हम घर के बाहर नलका नलके की फ़ोटो लगा दें और उसमें से पानी आएगा, तो फिर ये उसी हिसाब से पेमेंट भी होनी चाहिए। फिर लोग अपने पैसों की पैसों की फ़ोटो खींच के भेज दें कि ये ऐसे पानी, जैसा आप हमें पानी दे रहे हो वैसे हम पैसे भी देंगे, तो ऐसा नहीं चलेगा। सरकार अगर सोई हुई है तो उसको जागना पड़ेगा, लोगों के साथ धोखा नहीं चलेगा, ना हम लोगों के साथ धोखा होने देंगे।
जो पाइप्स आपको मना की गई थी कि पाइप नहीं है यहाँ पर, क्या वो पाइप्स आपको यहाँ पर अवेलेबल मिली?
बिल्कुल यहाँ अवेलेबल है, आप सामने देखिए, आप देखिए वहाँ पर सारी पाइप्स यहाँ पर पड़ी हैं। और हमें डिपार्टमेंट के अधिकारी बोलते हैं कि हमारे पास पाइप नहीं है। एक छोटे को बोलो तो बोलता बड़ा बोलेगा, बड़े को बोलो तो उससे ऊपर बोलेगा। कहाँ तक जाना है हमें ये समझ नहीं आती। गवर्नर साहब समझा देना हमें कि हमें कहाँ तक बोलना है। क्या हमें अब प्रधानमंत्री के पास पानी लेने जाना है क्या, जिन्होंने ये मिशंस बनाए हैं, या वही सॉर्ट आउट कर देंगे नीचे लेवल तक? ये तो अब हमें गवर्नर साहब से ही पूछना है।